नमस्कार दोस्तों आप शवी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 13, 14 और 15 अफरेल के आपकी राशी के महा राशी फल के बारे में सबसे पहले दोस्तों जिनिकाव यश्मी बड़े है या फिर एनिवर्सरी है आप शवी को मेरत रप्षे धेर शारी शूपकाम नहीं तो एदर सुलसी के शाथ बात करते हैं यश्मी घराओं के उत्ति केशियों की क्या क्या योग पनेंगे और इन शवी का शवी आपकी राशी उपर क्या होगा किन किज़़ों को लिकर यश्मी आपको शाधन रेना होगा और कौन-कौन शेकारा खिल्या आपके लिए भागे शल होगे यश्मी आपका अलब लायग के शरह हैगा शवास के शरह हैगा के रेटके शरह हैगा दोस्तों इन तीन दुरों में आपका पारिवरिक जोन के शरहेगा आर्थिक सती और धन को लखर सतीयां केसे उत्त होंगे इन शबी की महत्पुन जार कर देंगे तो दोस्तों वीडियो को मिशना करें और शुरू सरे कर अंतर तक जरूर देखें पुश्य पहले दोस्तों वर आप चैनल पर नए हैं तो दोस्तों निवेदाने चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें शाथ भी बेल आइकन को प्रेश करके और पशलेट कर लें तो आई दोस्तों बात करते हैं पहले जानते हैं इन तेंदरों की गरहों की उतितिकी बारे में सबसे पहले दोस्तों 13 अफ्रेल की बात करें तो मंगलवार का दिन रहेगा शुकल उपाशी प्रतिव पतातिती रहेगी और अशुनी नाम का इस दिन नचत रहेगा दोस्तों इस दिन योग की बात करें तो दोस्तों इंदिन प्रिती नामा शुभ्योग रहने वाले हैं राव कल करशमें शाम के तीन बच कर 35 मर्शिरे कर शाम के पांच बच कर 9 बनेट तो रहेगा दोस्तों ये राव कल करशमें में आपको भी महत्कुन कारें को ना करें और चन्द माई दिन मैंस राश्ची पर संचार करेंगे वह दोस्तों चोगदा अफ्रेल की बात करें तो दोस्तों इंदिन भूदोवार का दिर रहेगा दोवित्यात यति और भरनी नचतर रहने वाले हैं और इस दिन प्रिती योग के बाद आईश्मान नाम के रहने वाले हैं और यह योग भी आपके लिए बहुत ही लाब कारें रहेंगे बशरती आपको एक दो कारें को लेकर श्रावदान रहना होगा राव कल करशमें दोपर के 12 बचकर 27 मिट से लेकर दोपर के 2 बचकर 1 मिट रहेगा और 4 माई दिन में इस राशी को प्रांद ब्रिशव राशी में शंचार करेंगे और दोस्तों आकरी दिन 15 उपरेल की बात करें तो दोस्तों गुरुवार का दिन रहेगा तृतिया तिती और रोहनी इस दिन नचत रहेगा दोस्तों इस दिन आई शुमान नाम के योग के बाद शोभा की नाम के योग रहने वाले हैं जो दोस्तों और आकरी दिन में भी बहुती अच्छी योग हैं जो कि आपके लिए लाबकारी रहने वाले हैं और राहू कल कर शमय दोपर के 2 बचकर 1 मिट से लेकर शाम के 3 बचकर 5 फिस मेरत रहेगा और चणरमा अगरी दिन में भी राशी पर ही संजार करेंगे तो आई दोस्तों बात करते हैं इन 3 दों के जो गरहों की इस्तिति हैं और चणरमा का या बदलाव आपकी राशी पर क्या परोई डालते हैं चलिए दोस्तों बात करते हैं पूरी विस्तारशी दोस्तों यश्व में वह शाय की जातकों को भी अच्छा मुनफ़ा मिल सकता है जिनके चलते आपको आर्थिक लाप भी होगा आपके खर्चों में ब्रिद्दी देखी जाएगी दोस्तों यश्व में आप वहां आदी की ख परिवर्तन शंभव है जिससे चलते उन्हें दूर भी होना पड़ सकता है दोस्तों किसी नजिदी की रिष्टेदार के शाथ आपका जो है रिष्टा खराब हो सकता है सही संप्रेशन से आपको बहुत मदद मिलेगी वह दोस्तों इन दुनों में यह जो आपके लिए समय ह है कि आप अपने शोभाव और आजपास की चीज़ों का गहराई से विसलेशन करें कुछ लोगों और आतों से एक निस्सित दूरी बनाए रखें दोस्तों ताकि आप बुरी पस्तितियों से बाहर निकल सकें कारियों के साथ भावनों को शंतुलित करना आपके विकास के ल विसेश अधिकार और सेवतंतरता मिल सकती है वह दूस्तों यस्त में उचपदाधिकारी और बुझर कि रिष्टी से आपको मिल सकती है यह जो समय है आपके शवी काम सरल्ता से संपन होने के समय है यास में आप अपने कामों को सरल्ता से संपन होते हुए देख भी पस्तित्य जो है अनुकुल यश्मे रहेंगी वह दोस्तों यश्म में अगर आपकी लवलाइप को लेकर बात करें तो प्रेम ंजीवन के रिए ये जो शम distintos हैं अनुकुल दिखाणी दे रहे हैं रिष्टों को और मजबूतित देंगे वे दूस्तों यह जो शमय है आपको अपने रिष्टों में कुछ जो है बाधा भी नजर आएगा रिष्टों में ताजगी लाने के लिए आपको कुछ नया करने की यश्मय आफ सकता होगी वे दूस्तों यह इन समय अगर आपकी तो भागिशाली रंग रहेगा गुलाबी और भागिशाली अंक रहेगा छे उस्तों यह में विप्रित लिंगी वेक्तियों की तरफ अपना ध्यान केंदित करेंगे किसी के लिए अपने मन में कौमल भावनाय भी उदित होंगी दूस्तों पुराने शम्मंद नए मोड ले वे दूस्तों इन दिनों में अगर आपकी विति सिति यानि धन को लेकर बात कें तो आपकी रशनात्मक छमता यस में उबर कर स्वामने आएंगी इससे आप अपने कारी प्रणाली को बदल सकेंगे और आप काम के हर पहलू को आसानी से प्रबंदित भी यस में कर सकेंगे कुछ चिड़ी रहेंगे जिससे आपकी लिए जोिए अनुमान लगाना कठिन होगा सतर करें हैं क्योंकि यह जो श्रमे हैं आपकी साति को दिमागी रूप से चक रहा सकता है वह दोस्तों यह शमय अपने साधी से आप जूट बिल्कुल ना बोलें क्योंकि यह जो शमय है इस्तिती अधिक जटील हो जाएंगी वह दोस्तों इन दिनों में अगर आपकी आर्थिक इस्तिती की बात करें तो आप वित्ति जोखिम ले सकते हैं आप किसी प्रोजेक्ट के पीछे पेसे करना चाहेंगे जिस काम को करने के लिए आप पीछले कापी शमय से सोच रहे थे आप उसके लिए कुछ शमय भी निकाल सकते हैं दोस्तों यह जो दिन है स्वास के लिए कोई शमस्या नहीं है हलांकि आपको अपने स्वास को बिगड़ने से यह में बचाना चाहिए आम तोर पर आप जो है दिल से सोचते हैं लेकिन यह जो शमय होगा आपका मन भी उतना ही शक्री होगा और आप चीजां के बारे में दिमाक्षी काम लेंगे दोस्तों यह जो शमय है आपके लिए अनास्था लालाच और आस्तिक जिसे खराब बिमारियों से बचाएगा दोस्तों इस्तरासी के कुछ लोगों को जो है यह शमय संतान प्रक्षे आर्थिक लाब होने की उम्मीद है यह शमय आपको अपनी जो है संतान पर गर्ब हुवे महसुद होगा जिने आप चाहते हैं उनके साथ उपारों का आप लेंदेन भी यह शमय कर सकते हैं आपके लिए यह शमय अच्छा रहेगा दोस्तों अपने पीरिक के कड़वे सब्दों की कारण आपका मूड भी असमे थोड़ा खराब हो सकता है वह दोस्तों इन दिनों में नई चीजों की सिखने की जो आपकी ललक होगी काबिले तारिफ होगी अगर आप खरेदारी पर जाएं तो जरुत से ज्यादा जेव ढिली करने से बचें आपकी भागदोर भरी दिन चरिया के कारण आपका जिवनसादिक खुद को दर किनार महसुद कर सकता है जिसका आई जहार शाम को होना मुम्किन है वह दोस्तों इन समयों में यह जो दिन है किसी एक भोजन में नमक नो खाएं इसे जो प्रेम समन्द अच्छे होंगी तो आई दोस्तों अब बात करते हैं हर रोज की तरह एक नए और सरल टोटके के बारे में दोस्तों यह टोटके आपके जिवन की दिशा को बदल सकता है आपके भोश में जो खुसियों का आगमन करा सकता है तो आप इन्हें अपने डेली रूटेन लाइफ में जरूर ट्राइ कीजिएगा तो जली दोस्तों बात करते हैं दोस्तों प्रती दिन सुबह पीपल के पेड़ पर आप एक लोटा जल चड़ा है मननेता है कि पीपल के पेड़ में भगवान विश्नु का वास होता है दोस्तों रोज यह उपाई करने से भगवान विश्नु परसन होते हैं और सूफल जो है अपने साथों को परदान करते हैं तो दोस्तों इन बातों का ख्याल अपने डेली रूटिन लाइफ में रखें और उन्हें परियोग करें दोस्तों देखते ही देखते जो आपके भाविश्य जो है बदलने लेगा आपके जो उनमें खुसियों का अगमन होगी तो दोस्तों और अधिक जारकारे के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें शेयर करें शादी दोस्तों कमेंट स्रक्षन में आप जैस्री बिश्णू जरूर लेके धन्यवाद